Welcome है जी vikas mishra show में। मैं हूं vikas mishra और आज हम शूट पर थे pushpa impossible, यानी कि फर्स्ट पार्ट में मैं आपको दिखा चुका हूं कि कैसे कैसे क्रोमा पे शूट होता है। आज उसका सेकंड पार्ट है। मेरा शॉट हो चुका था और मेरी सहयोगी एंकर पांडे जी का शॉट चल रहा था। ये है 9 बजे का सीन। हमने आपको पहले वीडियो में बताया था कि हमारी शिफ्ट 6 बजे की थी और बाकी एक्टर्स का 9 बजे का, और ये 9 बजे की शिफ्ट की पूरी तैयारियां चल रही हैं। यह है पूरा घर जो आप pushpa impossible serial देखते हैं अगर, या कोई भी serial आप देखते हैं तो उसमें हर एक चीज़ वहीं पर होता है घर के अंदर ही, चाहे वो मंदिर हो, भगवान की मूर्ति रखी हुई, या फिर कोई दुकान जहां पर गुटखा, तंबाकू, सिगरेट बिक रहे हों, जहां पर गुंडे आकर बैठते हैं, लड़कियां ताड़ते हैं और छेड़ते हैं, वो वाला सीन भी है। ये रहा स्कूल का सीन जहां पर स्कूल भी बना हुआ है, और ये रहा मेन गेट जहां पर गाड़ी आके रुकती है और लोग अंदर आते हैं। बाहर क्रोमा लग जाता है ताकि गार्डन दिखाया जा सके, और ये पूरा इसलिए लगाया जाता है ताकि ये मार्केट बनाया जा सके। आप यहाँ मार्केट भी बना सकते हैं, यहाँ पर पुलिस स्टेशन भी बना सकते हैं, दुकान भी लगा देंगे, भगवान का मंदिर भी लग जाएगा और ऊपर वाले में लॉज भी बन जाएगा। यानी कि ये जो डिज़ाइन किया जाता है पूरा सेट, वो हर एक तरीके से अच्छे से डिज़ाइन करते हैं ताकि एक एक शूट आराम से हो सके। और फिर हम आकर अंदर की तरफ आते हैं तो ये घर का सीन है, ये घर का आंगन है जहां पर डायरेक्टर सर बैठे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी शूट नहीं चल रहा है, अंदर चल रहा है क्रोमा पे, तो यहीं बैठकर पूरा सीन लिया जा रहा है।
हमारे सर भी इतना चिल
थे यार, किसी का जवाब नहीं कि आप चाहे 10 रीटेक ले लें चाहे 250 रीटेक ले लें, उनको गुस्सा ही नहीं आता है, क्योंकि उनका कहना था कि ठीक है सब मेहनत करते हैं, कभी किसी का दिन नहीं होता, कभी किसी का दिन होता है, वो इतना समझते थे। और इसीलिए उन्होंने 6 बजे की शिफ्ट रखी थी कि अगर कोई दिक्कत हो जाए तो कोई परेशानी ना हो, सब कुछ आराम से चल जाए, क्योंकि उनके मेन एक्टर 9 बजे आने वाले थे। अब जो ये मोहतरमा थी पांडे जी, इन्होंने थोड़ा सा ज़्यादा टेक ले लिया था, फिर भी सर उसको समझाते रहे कोई बात नहीं, सब अच्छा होगा, तुम अच्छा कर रही हो। लेकिन मानना पड़ेगा सर को गुस्सा नहीं आई, वरना अदर डायरेक्टर्स होते हैं गालियाँ देते हैं, गुस्सा करते हैं। ये बात इनमें बहुत अच्छी लगी। अगर आप मुंबई रहकर एक्टिंग कर रहे हो या फिर आप कहीं बाहर हो, एक्टिंग की दुनिया में आना चाहते हो, अगर आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट करके बताना कि क्या आपने pushpa impossible serial देखा या इस बार देखेंगे, या आपको shooting की वीडियोस पसंद है व्लॉगिंग के नाम पे या फिर अदर के नाम पे, क्या आप shooting देखना चाहते हैं? अगर आप shooting देखना पसंद करते हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा, क्योंकि छोटी वीडियोस जो क्रॉप वाली होती हैं, रील्स वाली होती हैं और ऐसी बड़ी वीडियोस जो डिटेलिंग में shooting की वीडियोस दिखाई जाती हैं, वो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। या अगर आप किसी shooting के बारे में जानना चाहते हैं, casting के बारे में, प्रोडक्शन के बारे में या फिर ऑडिशन के बारे में, तो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपकी अगली वीडियो में सारी जानकारी दे दी जाएगी। pushpa impossible serial का यहीं पर ख़त्म करते हैं काम, क्योंकि मैं सिर्फ वहाँ पर एक दिन के लिए गया था। तो अगली वीडियो देखने के लिए यानी कि अगला serial देखने के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, बस कल तक का। कल मैं दिखाऊंगा आपको एक नए serial की हल्की।